वेलकम डेसन स्टेडी पोइंट दोस्तों विहार सेसी इंटर लेवल मेंस एक्जम के लिए आपको लगातर वीडियो दिजा रही है और इस वीडियो में हम विहार समानेगान के मोस्ट इंपोर्टन 20 प्रशन देखने वाले हैं दोस्तों आप इस सारे 20 प्रशन जरूर देखि प्रशन है बिहार के कुल भगोलिक छेत्र का वना च्हादीत प्रशत लगवक कितना है यानि कि बिहार का जो कुल भगोलिक छेत्र है उसमें कितना प्रशत छेत्र फर जो है वह वनों से घेरा हुआ यानि कि वन वाला जो प्रदेश चेत्र है बिहार में कितना है 15 प्रशत 17 19 या फिर 23 तो आप से भी लोग एंसर देंगे इस प्रश्ण का तो बिहार में कुल भोगोलिक शेत्र का जो वना चादीत प्रतिसत है वो हमारा हो जाएगा बिहार में जो कुल भोगोलिक शेत्र है उसका 17 प्रतिसत जो हिस्सा है वह वनों से 6 धका हुआ है तो हमारा उप्सन नमबर भी इस प्रश्ण का बिल्कुल करेक्ट न अंसर हो जाएगा अगला प्रश्ण देखते हैं देखें मोस्ट इंपोर्टन प्रश्ण है निम्न लिखित में से किस अखबार का प्रकासन पटना से होता है तो सही अंसर क्या हो जाएगा तो देखें बताना कि इन निम्न लिखित में से कौन सा ऐसा अखबार है जिसका प्रकासन बिहार की र इंडियन नेशन यह जो अख़वार है इसका प्रकासन पटना से होता था तो सही इंसर क्या हो जाएगा? option number A इस प्रशन का बिल्कुल correct answer हो जाएगा अगला प्रशन देखते हैं देखिए हमारा अगला प्रशन क्या है? बिहार की मुख्य खाद्यान फसले कौन कौन सी है? बिहार की मुख्य खाद्यान फसले कौन सी है? तो आईए देखते हैं सही इंसर क्या हो जाएगा हमारा इस प्रशन का? correct answer हो जाएगा हमारा चावल गेहु और मक्का option number B देखिए चावल, गेहूं और मक्का जो है यह बिहार के मुखे खाद्यान फसले हैं ओप्सिन नमबर बी इस प्रशन का वलकूर करेक्ट एंसर हो जाएगा अगर हम गन्ना की बात करें तो गन्ना की मामले में उत्तर प्रदेश का पर्थम स्थान है और चावल, गेहूं, मक्का के मामले में बिहार है लेकिन प्रथम स्थान पर हम नहीं मान सकते हैं लेकिन बिहार में चावल, गेहूं और मक्का का जो उत्पादन है अच्छे मात्रा में होता है तो ओप्सिन नमबर बीस प्रशन का करेक्ट एंसर हो जाएगा अगला प्रशन हमारा है त्रिवेडी नहर में किस नदी से पानी आता है बिहार में जो त्रिवेडी नहर है इसमें किस नदी से पानी आता है सोन से, मयुराक्षी, गंडक या फिर कोसी से तो करेक्ट एंसर क्या हो जाएगा जो त्रिवेडी नहर है इसमें पानी आता है गंडक नदी से option number C गंडक नदी इस प्रशन का बिल्कुल correct answer हो जाएगा और बात इने कि बिहार के सबसे लंबी नदी कौन सी है तो बिहार के सबसे लंबी नदी है गंगा नदी जो बिहार को दो भागों में विवाज़त करती है और यहाँ बिहार के मध्य में से होकर गुजरती है अगला प्रशन देखते है तो मारा अगला प्रशन है निम्न में से कौन सी दो नदियां अमर कंटक से उद्गमित है निक की निचे नदिया गया है इसमें से बताना कि कौन से नदी का उद्गम जो होता है अमर कंटक्स से होता है तो पहला है तापी नर्मदा चंबल या बेतवा सोन बेतवा या फिर नर्मदा सोन तो करेक्ट एंसर क्या हो जाएगा देखिए इन में से जो दो नदिया है उनका उद्गम अमर कंटक्स से होता है तो कौन से हमारा सही हो जाएगा करेक्ट एंसर हो जाएगा उप्सन नमबर D नर्मदा और सोन जो नर्मदा नदी है और जो सोल नदी है इन दोनों नदियों का उद्गम अमर कंटक्स की पहाडियों से होता है तो हमारा इस प्रश्ण का option number जो हमारा D है correct answer हो जाएगा अगला प्रश्ण देखते हैं अगला हमारा प्रश्ण है वर्तमान में बिहार में संपत्ती का मुख्य स्रोत क्या है यनि कि बिहार में वर्तमान में संपत्ती का मुख्य स्रोत क्या है उद्धियोंग खनिच संपदा क्रसी या फिर प्राक्रिक संसाधन तो correct answer क्या हो जाएगा बिहार में जो वर्दमान में संपत्ति का मुखिस्रोत है वो क्रिसी है option number C क्रिसी इस प्रशन का बिल्कुल correct answer हो जाएगा अगर आपने C चुना है तो आपका जवाब बिल्कुल सही है अगला हमारा प्रशन क्या है कि बिहार सरकार के द्वारा करमचारियों के बेतन एवं प्रशन पर अपने समस्त संसाधनों का कितना प्रशत व्या किया जाता है most important प्रशन है यानि कि बिहार सरकार के द्वारा करमचारियों के बेतन और प्रशन पर समस संसाधनों का कितना प्रत्सत व्याई किया जाता है तो सही answer क्या हो जाएगा option number B 46% जो है कुल संसाधन का करमचारियों के वेतन और पेंसन पर व्याई किया जाता है तो इस प्रशन का option number जो हमारा B 46% correct answer हो जाएगा अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन मारा क्या है वर्स 2006 से 2007 में बिहार का विकास आत्मक व्याई इसके कुल व्याई का कितना था यानिकर जो बिहार में विकास कारियों के लिए जो खर्च हुआ था वह पूरे खर्च का कितना था ये बताना है 2006 और 2007 के लिए तो करेक्ट एंसर हो जायागा लगभख 60 प्रशन देखे जो बिहार में 2007-67 की वित्तिय वर्स में जो व्याई हुआ था उसमें से लगभख 60 प्रशन जो व्याई था वह विकास आत्मक कारिय के लिए हुआ था आप्सन नमबर जो हमारा ये है बिल्कुल सही एंसर हो जायगा इस प्रशन का अगला प्रशन देखते हैं देखें मारा अगला प्रशन क्या है बिहार में पहली बार किन के दवारा राजजी का आर्थिक सर्विचण प्रस्तुत किया गया बिहार में पहली बार किन के दवारा राजी का आर्थिक सर्वेचर प्रसुत किया गया तो correct answer हो जायागा option number B सुसील मोदी सुसील मोदी के दोवारा बिहार में पहली बार जो है आर्थिक सर्वेचर प्रसुत किया गया और इसमें जो मुख्यमंतरी थे वो नितिस कुमार ही है तो ये भी आद रखना है और सुसील मोदी वरतमान भी सरकार में बने हुए है अगला प्रस्ण देखते हैं भारत में चालू मुल्यों पर प्रति व्यक्ति नियुनतम आयवाला राज्य कौन सा है भारत में चालू मुल्यों पर प्रति व्यक्ति नियुन्तम आयवाला राज्य कौन सा है राजस्थान, गुजरात, बिहार या फिर उडिसा तो correct answer हो जाएगा option number C बिहार भारत में जो चालू मुल्यों पर प्रति व्यक्ति नियोंतम आयवाला राज्य है वो हमारा बिहार है तो option number C इस प्रश्ण का बिल्कुल correct answer हो जाएगा अगला प्रश्ण देखते हैं अगला हमारा प्रश्ण है नरेगा योजना का खर्च केंद्र और राज्य के बीच किस अनुपात में वहन किया जाता है तो correct answer हो जाएगा और अगला हमारा प्रश्ण क्या है कि उत्तर बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है यानि कि बिहार का जो उत्तरी भाग है वह किसके लिए प्रसिद है क्रिशी समरधी के लिए भारी उद्योग के लिए बाढ़ के लिए या फिर सूखा के लिए तो सही अंसर क्या हो जाएगा देखी जो हमारा उत्तर बिहार है यह बाढ़ के लिए प्रसिद है अब बाढ़ आने के कई कारण है जो कि जो उत्तर बिहार है तो नेपाल से निकलने वाली यानि कि जो हिमाले की परवत से नेपाल से निकलने वाली जो अनेक नदियां है वह उत्तर में बिहार में परवस करती है जिससे वर्षा रितु में बिहार के उत्तरी भाग में जो है ब बाढ़ के लिए परसिद्ध है, option number 6 प्रश्ण का बिल्कुल correct answer हो जाएगा अगला प्रश्ण हमारा देखते हैं अगला हमारा प्रश्ण है कि मकदुम कुंड कहां परस्थित है मकदुम कुंड बिहार में कहां परस्थित है मनेर में, राजग्रह में, बिहार सरीप में या फिर फुलवारी सरीप में तो correct answer क्या हो जाएगा जो मकदुम कुंड है या बिहार के राजग्रह मस्थित है option number B, मकदुम कुंड बिहार के राजग्रह मस्थित है तो इस प्रशन का option number जो हमारे भी है correct answer हो जाएगा अगला प्रशन देखते हैं देखें अगला प्रशन मारे क्या है बोध गया में बोधी वरिक्ष अपने वन्स की किस पीढ़ी का है बोध गया में जो बोधी वरिक्ष है वो अपने वन्स की किस पीढ़ी का है सम बोधी के नाम से और यह जो बोधी विरिच्छ है जो वर्तमान बोधी विरिच्छ है यह बोधी विरिच्छ के चतुर थपिढ़ी का है तो इस प्रशन का option number जो मारा भी है correct answer हो जाएगा अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन देखे हमारा क्या है जैन धर्म के प्रवर्तक महाबीर सौमी का जैन कहा हुआ था जैन धर्म के प्रवर्तक कौन थे महाविर स्वामी जो की तो इनका जैन में बताना है कहाँ पर हुआ था तो correct answer क्या हो जाए अगर देखे इनका जैन में हुआ था कुंडग्राम में option number C कुंडग्राम में महाविर स्वामी जैन धर्म के 24 में तिर्थंकर थे और इन्हें जैन धर्म का प्रवर्तक माना जाता है 23 में तिर्थंकर कौन थे वो थे पारस्वनाथ पारस्वनाथ 23 में थे और महाविर स्वामी जो थे 24 में तिर्थंकर थे जैन धर्म के ये बात याद रखनी है अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रश्ण मारा है, वर्धमान महावीर ने कहा निर्वाण प्राप्त किया था, यानिके वर्धमान महावीर जो की जैन धर्म के परवर्तक थे, इन्होंने महापरी निर्वाण कहा प्राप्त किया, करेक्ट एंसर क्या हो जाएगा, वैसाली, राजगरी, नारलंदा या फिर पावापूरी तो वर्धमान महावीर को निर्वान जहां पर प्राप्त हुआ था उस थान का नाम है पावापूरी option number D पावापूरी में ही वर्धमान महावीर को निर्वान की प्राप्ती हुई थी option number D इस प्रशन का बिल्कुल correct answer हो जाएगा अगला प्रस्ण देखते हैं पटना में किस सी गुरू का जन्म हुआ था देखिए ये प्रस्ण मैंने कई बार आपको बताया है कि पटना में किस सी गुरू का जन्म हुआ था सिखों के दसमें गुरू गुरू गोविन सिंह का जन्म पटना में हुआ था तो इस प्रश्ण का सही इंसर क्या हो जाएगा option number B, पटना अगला प्रश्ण देखते हैं विष्णू पद मंदिर बिहार में कहां पर स्थित है विष्णू पद मंदिर कहां पर स्थित है पटना में, गया में, जमूई में या फिर दानापुर में तो देखे, जो विष्णू पद मंदिर है या बिहार के गहां पर स्थित है गया में स्थित है option number B, विष्णू पद मंदिर गया में स्थित है option number B, पर बिकरेक्ट हो जाएगा अगला प्रश्ण देखते हैं बिहार के किस पर रेटन के अंदर पर गर्मजल के अनेक स्थित है यानि कि बिहार का इसा कौन सा पर रेटन के अंदर है जहां पर गर्मजल के अनेक स्थित है देव में, पावापुरी में, राजगीर में या फिर बिहार सरिप में तो correct answer क्या हो जाएगा हमारा option number C, राजगीर राजगीर में, गर्मजल के अनेक केंदर है तो option number C, correct हो जाएगा और आजगा हमारा अंतिम प्रशन है निम्न लिखित में से किस नगर में प्रथम बौद सभा आयोजित की गई थी तो निम्न लिखित में से प्रथम बौद सभा कहां पर आयोजित की गई थी correct answer क्या हो जाएगा option number C, राजगीर में जो है प्रथम बौद सभा आयोजित की गई थी अब comment करके आपको बताना है कि जो प्रथम बौद सभा होई थी उस समें सासन किस का था जो प्रथम बौद सभा होई थी नहीं कि प्रथम बौद संगी थी उस समें सासन काल किस का था इस प्रशन का जवाब आपको comment करके बताना है दोस्तों आपने 20 में से कितने प्रशन साइकि ये भी हमें comment करके ज़रू बताएगा और वीडियो को आप अपने जितने भी study related Facebook और WhatsApp ग्रूप है share करना मत भूलिए वीडियो को जरूर share करेगा दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद